नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी सामने आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? संडे का दिन है आज, संडे की सुबह, और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस पूरे हफ्ते जो आपने मुझे सपोर्ट किया, जो आपने अपने चैनल को सपोर्ट किया, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जो आपका प्यार है वो इसी तरह से बना रहे, यही मेरी कामना है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं परिस्थितियां किस तरह से जगह चेंज करने वाली हैं उसके बारे में। इसके अलावा सबसे पहले एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बात मैं आप सभी को बता देता हूं। आज शाम को 6 बजे हम आने वाले हैं लाइव। ये हमारा पांचवा लाइव सेशन होगा और इस पांचवें लाइव सेशन में आप उसी तरह से सहयोग करिए जिस तरह से आपने अब तक के 4 सेशन में सहयोग किया था। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी शाम को 6 बजे अवेलेबल रहेंगे लाइव के लिए और अपने अपने सवाल आप पूछ पाएंगे। अगर आपको कोई भी सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं या किसी चीज़ पे कुछ डिस्कशन चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं लाइव में इस टॉपिक पे डिस्कशन करूं, वो सवाल आप मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से, आप मुझे यूट्यूब के मैसेंजर के माध्यम से लिख के भेज सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों के जवाब लाइव सेशन में पूरी कैलकुलेशन के साथ दे पाऊं। लाइव सेशन का जो समय रहेगा वो शाम को 6 बजे का है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे पहला लिंक लाइव 5 करके लिखा हुआ आएगा, वो आपको मिल जाएगा। उस पर क्लिक करिए, अपना रिमाइंडर सेट करिए और प्लीज़ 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 शाम को 6 बजे फ्री रहिएगा ताकि आप और हम मुलाकात कर पाएँ। अब यहाँ पर बात करते हैं आज के इस वीडियो के बारे में। ये जो दोस्तों वीडियो मैं आज बना रहा हूँ, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बना रहा हूँ यहाँ पर कि आगे अब क्या होने वाला है, किस तरह से हम हमारी पैनिक स्थिति को, पैनिक सिचुएशन को कंट्रोल कर पाएं। इसी के ऊपर लाइव सेशन में भी मैं चर्चा करने वाला हूं कुछ, ये मैं आपको अभी बता देता हूं, बट अभी मैं पहले इस वीडियो में ब्रीफ कर देता हूं थोड़ा सा कि अभी क्या होने वाला है। देखिए, रिकवरी रेट अगर हम देखें यहाँ पर तो ऑलमोस्ट 75% पे यहाँ पर पहुंच चुकी है। 75% रिकवरी रेट का पहुंचना कोई छोटी बात नहीं है, कोई मामूली बात नहीं है। ये बहुत बड़ी जर्नी है और ये बहुत बड़ा समय है जिसे इसे लगा है यहाँ तक पहुंचने में। हम पहले ये सोच रहे थे कि 50% हो जाए, एक बार 50% हो जाए, 50 के बाद हमने सोचा 60 हो जाए, नेक्स्ट लास्ट मंथ में हमने सोचा है कि 70 हो जाए, और यहाँ पर अब हम सोच रहे हैं कि 80 और 90 हो जाए। तो दोस्तों, ये जैसे जैसे हमारी एक्सपेक्टेशंस बढ़ती जा रही है और हमें दिख रहा है कि चीज़ें यहाँ पर कंट्रोल होती जा रही हैं। जो पैनिक स्थिति बहुत दिल्ली और मुंबई में जो बहुत ज़्यादा खराब थी, वो अब उतनी खराब नहीं है। अब चीज़ें काफ़ी हद तक रिकवर यहाँ पर कर रही हैं।
और अब कोरोना धीरे धीरे यहाँ से हट रहा है, धीरे धीरे यहाँ से जा रहा है और हकीकत में जा रहा है। ये कोई बोलने वाली बात नहीं है, ये कोई हवा वाली बातें नहीं है, ये प्रैक्टिकली दिख रहा है कि यहाँ पर कोरोना जा रहा है। ये प्रैक्टिकली इसलिए दिख रहा है क्योंकि सही होने वालों की तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है और माइल्ड कोरोना बढ़ रहा है, अब सीरियस कोरोना नहीं बढ़ रहा है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि माइल्ड कोरोना मतलब कि रिकवरी बहुत ज़्यादा जल्दी और रिकवरी बहुत ज़्यादा फास्ट ये यहाँ पर हो रही है। प्लस क्योंकि हम मास टेस्टिंग को बढ़ा रहे हैं और अभी का जो सीज़न चल रहा है, ये सीज़न भी यहाँ पर फ्लू का सीज़न है एक तरह से, बारिश का मौसम है एक तरह से, जुकाम, खांसी और बुखार का सीज़न है एक तरह से। तो इस कारण से अननेसेसरी कोरोना टेस्ट किया जा रहा है, अननेसेसरी कोरोना टेस्ट बताया जा रहा है। यह फैक्ट है। जहां पर मैं रहता हूं, मेरे आसपास के इलाके में भी यहां पर जो वो लोग जिन्हें नॉर्मल सा खांसी और जुकाम था, उन्हें कोरोना बोल के 2 दिन में फ्री कर दिया गया। मुंबई से भी ऐसे ऐसे केसेस मेरे पास आए हैं जहां पर पेशेंट जो कि बिल्कुल ठीक है, स्वस्थ है, उसे कोरोना पॉजिटिव बोला गया है और 3 दिन में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया है। 3 दिन में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया है कोरोना बोलने के बाद, कोरोना खत्म होने को बोल के। तो इसीलिए दोस्तों आने वाला जो समय है ये हमारी रिकवरी का समय है, ये हमारी इम्यूनिटी बूस्टर का समय है, ये मैं काफ़ी समय से कह रहा हूँ और ये समय है जो हमें इस चीज़ को दिखा रहा है। जैसे जैसे समय आगे जाएगा वैसे वैसे हमें ये चीज़, अच्छी चीज़, पॉजिटिव चीज़ देखने को ज़रूर मिलेंगी। September तक का प्रेडिक्शन मैंने कर दिया है ऑलरेडी, अगर आपने नहीं देखा हो तो कल का वीडियो जरूर देखिएगा कि September तक यहाँ पर क्या क्या होने वाला है। बारिश अभी बढ़ेगी, ये तो फैक्ट है ही है कि बारिश आने वाली है। नॉर्मली September तक, अक्टूबर तक बारिश का मौसम पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है, पर यहाँ पर इस साल जैसे कि मैंने पहले ही प्रेडिक्शन कर दिया था कि बारिश अभी तो आने वाली है और बारिश अभी भयंकर आने वाली है। तो इसीलिए दिल्ली और गुजरात और यहाँ पर आप देखिए जयपुर जैसी जगह पर बहुत भारी बारिश हो रही है। यहाँ पर लोगों की एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा बारिश यहाँ पर हो रही है। मध्य प्रदेश के सवाल कुछ मेरे पास बारिश को लेकर आ रहे हैं, उनको मैं ज़रूर बताना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश में भी यहाँ पर बारिश का सिलसिला बहुत जल्द यहाँ पर शुरुआत होने वाली है बारिश की। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आज आपके सामने बताने वाला हूँ, ये भी हम देखेंगे कि September या अक्टूबर के महीने में भारत की सरकार, भारतीय गवर्नमेंट, नरेंद्र मोदी जी कुछ महत्वपूर्ण डिसीजंस ले सकते हैं, इसके चांसेस यहां पर दिखाई दे रहे हैं। कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएं यहां पर हो सकती है, इसके चांसेस भी यहां पर दिखाई दे रहे हैं। किस तरह की घोषणा होगी ये भी मैं आपको आज लाइव सेशन में बताने की कोशिश करूंगा, पर अभी जो मेरी कैलकुलेशन है वो सिर्फ यहीं तक है कि कोई ना कोई अनाउंसमेंट यहां पर होने वाली है जो कि बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है हम सभी के लिए। September के महीने में वैक्सीन आने के भी चांसेस यहां पर बढ़ रहे हैं।
September के महीने में एक और नई वैक्सीन, अगस्त के महीने में जब मैंने कहा था वैक्सीन आ रही है, ब्रिटेन जो यूके की वैक्सीन है वो आई और चाइना की वैक्सीन का पेटेंट आया, जो कि एक बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। अब यहाँ पर हो रहा है कि एक और वैक्सीन जो कि कहीं ना कहीं या तो इंडिया या अमेरिका की तरफ से आ सकती है, इसके चांसेस बनेंगे कि कोई अच्छी न्यूज़ वैक्सीन से रिलेटेड हमारे सामने अब यहाँ पर आने वाली है और बहुत जल्द आने वाली है। मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि कहीं ना कहीं 20 सितंबर से पहले पहले ये न्यूज़ हमारे सामने ज़रूर रहेगी। 10 सितंबर से लेके 20 सितंबर तक का जो समय रहेगा ये हाईली इंपॉर्टेंट समय रहेगा। जी हाँ दोस्तों, हाईली इंपॉर्टेंट समय। और पहले वैसे पूरा ही सितंबर का महीना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राहु और केतु का राशि परिवर्तन हो रहा है। राहु जा रहे हैं वृषभ में और केतु जा रहे हैं वृश्चिक में। वृषभ और वृश्चिक का ये जो परिवर्तन है ये भी काफ़ी ज़्यादा विशेष परिणाम लेके आने वाला है। इसके वीडियोस भी मैंने ऑलरेडी बना दिए हैं, केतु के वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे, राहु के ऑलरेडी बना दिए हैं, जाके ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छे लगेंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं कि रिकवरी और कितनी तेज़ी से जाने वाली है। तो दोस्तों यकीन मानिए रिकवरी रेट और अच्छी यहाँ पर होती हुई आप सभी को दिखाई देंगी और रिकवरी रेट यहाँ पर और ज़्यादा अच्छी यहाँ पर होने लग जाएंगी। तो इसीलिए आने वाला समय जो है वो कहीं ना कहीं कोरोना से मुक्ति का समय है, कोरोना से छुटकारे का समय है। और धीरे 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 अब सितंबर के बाद इकोनॉमी बैलेंस होने लग जाएगी, इकोनॉमी और अच्छी होने लग जाएगी, ऐसे चांसेस हमें ज़रूर दिखाई देंगे। तो इसीलिए मैं आप सभी से बोलूँगा कि परेशान ना हो, अपने आप को पैनिक ना करें, छोटे छोटे केसेस देखिए घबराए ना। जब हमने बड़ा और कठिन समय निकाल दिया है, यह फैक्ट है कि कठिन समय निकल चुका है, अदरवाइज ये स्थिति जून के महीने में और भी ज़्यादा खराब हो सकती थी। अप्रैल, मई, जून का जो समय हमने निकाला है वो सबसे कठिन समय था इंडिया में, भारत में कोरोना को लेके सबसे कठिन समय वो था, वो अब यहाँ पर निकल चुका है। इवन हर एक देश यहाँ पर रिकवरी करता हुआ अब आपको नजर आएगा। और अमेरिका की तरफ कुछ हमले बढ़ने वाले हैं, अमेरिका में यहाँ पर कुछ गतिविधियां बढ़ने वाली हैं, राजनीतिक गतिविधियां चुनाव के कारण वहां पर बढ़ेगी ही बढ़ेगी, पर कुछ यहाँ पर हिंसात्मक घटनाएं यहाँ पर होती हुई जरूर दिखेंगी। इसकी भी चर्चा हम करेंगे और इसकी भी चर्चा मैं लाइव सेशन में ज़रूर करूंगा डिटेल में थोड़ा सा कि आखिर अब क्या होने वाला है अमेरिका में, अब कहां पर किस तरह से चीज़ें वहां पर परिवर्तित होने वाली हैं। पर कहने का मतलब यह है, मोरल ऑफ the story है कि कोरोना से तो छुटकारा मिलने वाला है और कोरोना यहाँ पर जाने वाला है, बहुत अच्छे लेवल पे यहाँ पर कोरोना जाने वाला है। आप सभी को क्या करना है, अननेसेसरी टेस्ट से बचना है, अननेसेसरी टेस्टिंग्स नहीं करनी है।
दूसरा, आपको क्या करना है, मेडिसिन पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रहना है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। मैं बार बार अपने हर एक वीडियो में बोल रहा हूं कि कोरोना की वैक्सीन आ जाए चाहे मेडिसिन आ जाए, आप सभी को उससे दूर रहना है। अननेसेसरी अपनी बॉडी को इतना वीक मत कर दीजिए कि वो एक वैक्सीन की मोहताज बन जाए या वो एक मेडिसिन की मोहताज बन जाए। इसीलिए आप सभी को नेचुरली अपने आप को क्योर करना चाहिए, ताकि आप जितना अपने आप को क्योर करेंगे उतना आपको यहाँ पर फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मैंने आप सभी को दी है, ये आप सभी को अच्छी लगेगी। आज के लाइव सेशन में ज़रूर आइएगा ताकि हम और भी टॉपिक्स पे बात कर पाएँ और भी अच्छी अच्छी चीज़ों को वहाँ पर डिस्कस कर पाएँ। और एक डिटेल डिस्क्रिप्शन में आपको लाइव सेशन में 1 घंटे का सेशन करने की कोशिश करता हूँ हमेशा, और हमेशा 40-45 मिनट तक हो पाता है, बट पूरी कोशिश करूँगा कि लाइव सेशन अच्छा कर पाऊँ। वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएँ। इसके अलावा अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ समझना चाहते हैं, कुछ एनालिसिस करवाना चाहते हैं, अपनी कुंडली का विश्लेषण चाहते हैं, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद कर सकूं। कुंडली एनालिसिस मैं पेड करता हूं तो वो मैं यहां बता रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूजन आपको ना हो। धन्यवाद।